Hello everyone, welcome to Genique. तो आपको पता है कि जो लास्ट वाला सेशन हमने कंप्लीट किया था वहां पे मैंने बताया था कि थेवेनिन थ्योरम क्या होता है, practical voltage source and R T H आपको कैसे फाइंड आउट करना है। एंड वहां पे बताया था कि जब आरटीएच आप फाइंड आउट करते हो तो वहां पे case one, case two, case three मैंने बताया था। वहां पे बताया था मैंने जब आरटीएच आप फाइंड आउट करते हो तो उस कंडीशन पे जब इंडिपेंडेंट सोर्स हो तो उस कंडीशन पे आप आरटीएच कैसे फाइंड आउट करोगे, जब इंडिपेंडेंट एंड डिपेंडेंट सोर्स हो तो उस कंडीशन पे आरटीएच कैसे फाइंड आउट करोगे, अगर डिपेंडेंट सोर्स हो तो उस कंडीशन पे आप आरटीएच कैसे फाइंड आउट करोगे। तो वहां पे मैंने method one and method two आपको बताया था। जिन्होंने पिछला वाला लेक्चर नहीं देखा है तो एक बार जरूर जाके वॉच करें, क्योंकि मैं चाहता तो कल वाले लेक्चर में ही थेवेनिन थ्योरम कंप्लीट कर लेता, लेकिन थेवेनिन थ्योरम को कंप्लीट करने में ज्यादा टाइम नहीं लगता, ट्वेंटी मिनट लगे थे, उसके बाद क्वेश्चंस लिए थे। आज का जो सेशन होने वाला है इसमें मैं थेवेनिन थ्योरम के क्वेश्चंस लेने वाला हूं, क्योंकि आपको पता है कि थ्योरी को कंप्लीट करने में ज्यादा टाइम नहीं लगता, ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव मिनट। लेकिन आपको पता है कि थ्योरी से कभी क्वेश्चंस नहीं बनते। आपका अगर क्वेश्चन पे अच्छा कमांड है तो आप क्वेश्चन से थ्योरी रिवाइज करते हो। ओके, तो आज के सेशन में आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, जहां पे केस वन की कल बात कर ली थी। आज के जो क्वेश्चंस होंगे वो case two and case third के होंगे। यहां पे पता चल जाएगा आपको कि अब हमारे को यहां पे कैसे अप्लाई करना है कंसेप्ट। वहां पे method one and method two मैंने आपको बताया था। ओके, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि जिन बच्चों ने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक गिवन है, आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, क्योंकि यहां पे जो भी क्वेश्चंस लिए जाएंगे, अगर हमारे को कोई भी पीडीएफ वहां पे शेयर करना है तो हम वहीं पे शेयर करेंगे। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना। और जो न्यू बच्चे हैं अगर उन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहां पे ESE, ISRO and BARC का ये फ्री क्रैश कोर्स है। लेकिन मैं श्योरली बोल रहा हूं आपसे क्योंकि अगर आप ये क्रैश कोर्स फॉलो करके भी जाओगे तो ESE, ISRO and BARC का एग्जाम अच्छे मार्क्स के साथ क्वालिफाइड कर लोगे। ओके, तो विदाउट टाइम वेस्टिंग हम क्वेश्चन को डील करते हैं। देखो देखो यहां पे सबसे पहले आपको ये सर्किट डायग्राम दिख रहा है और पूछ रहा है कि थेवेनिन इक्विवेलेंट फाइंड आउट करो। अब थेवेनिन इक्विवेलेंट फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले आपको देखना है कि ये केस वन का क्वेश्चन है या केस टू का क्वेश्चन है या केस थ्री का क्वेश्चन है। ओके, अब देखो कि यहां पे जब आप देखोगे तो यहां पे आपके पास डिपेंडेंट सोर्स है और यहां पे इंडिपेंडेंट सोर्स है, लेकिन यहां पे इंडिपेंडेंट एंड डिपेंडेंट सोर्स हो तो उस कंडीशन में मैंने दो मेथड आपको बताए थे। या तो या तो आप क्या करो, आरटीएच फाइंड आउट करने के लिए V D C divided by I D C कर लो। Okay, V D C divide by I D C कर लो, क्योंकि वीडीसी मैंने क्या बोला था, यहां पे आपने प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स यहां पे कनेक्ट कर दिया है। ओके, तो उस कंडीशन पे भी आपको आरटीएच फाइंड आउट करने के लिए इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स को क्या करते हो, शॉर्ट सर्किट करते हो, और इंडिपेंडेंट करंट सोर्स को क्या करते हो, ओपन सर्किट करते हो। करते हो कि नहीं करते हो? ओके, तो एक तो मेथड ये था आपके पास।
ओके, मेथड ये था। और मेथड टू क्या था आपके पास? मेथड टू आपके पास क्या था? मेथड टू ये था, आप डायरेक्टली यहां पे आरटीएच फाइंड आउट नहीं कर सकते हो क्योंकि डिपेंडेंट सोर्स को आप short circuit and open circuit नहीं कर सकते हो, इसीलिए डायरेक्टली आप आरटीएच फाइंड आउट नहीं कर सकते हो। मेथड टू में मैंने बताया था, या तो आप या तो आप डायरेक्टली क्या फाइंड आउट करोगे, V T H and short circuit current, short circuit current. जब V T H and short circuit current find out कर लोगे तो इसके बाद ही आप आरटीएच फाइंड आउट करोगे, V T H divided by short circuit current. Okay, तो ये मेथड वन था एंड मेथड टू था। मैं दोनों मेथड यहां पे अप्लाई करूंगा क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। देखो यहां पे क्वेश्चन का आपको कंसेप्ट अच्छे से समझ में आना चाहिए। अगर कंसेप्ट में आपको प्रॉब्लम है ना तो आप थेवेनिन थ्योरम के क्वेश्चंस नहीं कर पाओगे। अगर थेवेनिन थ्योरम आपका वीक है तो आप M P T maximum power transfer theorem के क्वेश्चन भी नहीं कर पाओगे। इसीलिए थेवेनिन थ्योरम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो देखो सबसे पहले मैं मेथड कौन सा लगाऊंगा आपके पास, सबसे पहले मेथड लगाऊंगा। यहां पे मैं क्या करता हूं कि प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स कनेक्ट कर देता हूं। सबसे पहले तो आप क्या करोगे, यहां पे मैं प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स कनेक्ट कर देता हूं। या तो ये मेथड मतलब यहां पे आप वीडीसी कनेक्ट कर दोगे, या आप मेथड टू लगाओगे directly V T H and I S H find out कर लोगे। तो सबसे पहले मैं कौन सा मेथड लगाता हूं, ये वाला मेथड लगा देता हूं। ओके, दोनों मेथड लगा के देखेंगे हम। सबसे पहले मेथड टू लगा देता हूं, मेथड टू लगा देता हूं। अब इस मेथड टू में आपको पता है कि डायरेक्टली आप क्या फाइंड आउट कर सकते हो, V T H and I S H। अब ये कौन से टर्मिनल की बात कर रहा है, ए बी टर्मिनल की बात कर रहा है। ओके, ए बी टर्मिनल की बात कर रहा है, तो सबसे पहले मैं बात करता हूं वीटीएच की। ओके, वीटीएच आप फाइंड आउट करोगे तो देखो वीटीएच क्या होता है, ओपन सर्किट वोल्टेज होता है कि नहीं होता है। वीटीएच क्या होता है, ओपन सर्किट वोल्टेज। अब देखो कि इस सर्किट को मैं यहां पे रीड्रॉ करने वाला हूं, इस सर्किट को मैं यहां पे रीड्रॉ करने वाला हूं। तो देखो क्या सर्किट बनता है आपके पास, फोर वोल्टेज एंड यहां पे अब ये टू के मतलब two thousand, two thousand and यहां पे क्या है आपके पास, डिपेंडेंट सोर्स। ओके, एंड यहां पे क्या है आपके पास, थ्री थाउजेंड। ओके, अब इस एक्स वाई टर्मिनल पे क्या है आपके पास, वीटीएच। वीटीएच क्या है, ओपन सर्किट वोल्टेज। ओके, जब सर्किट ओपन सर्किट होता है तो उस कंडीशन पे करंट कितना होता है, तो आप बोलोगे कि सर इस ब्रांच के अंदर जो करंट होगा वो कितना होगा, जीरो होगा। ओके, होगा कि नहीं होगा, मतलब इस ब्रांच के अंदर करंट जीरो होगा। और जो यहां का वैल्यू था, यहां का वैल्यू कितना था, V T H divided by four thousand. Okay, V T H divide by four thousand. अब देखो ये डिपेंडेंट करंट सोर्स है, वी टी एच का आपको वैल्यू फाइंड आउट करना है, मतलब ओपन सर्किट वोल्टेज आपको फाइंड आउट करना है। तो आप बोलो कि यहां पे जब करंट जीरो है, इस ब्रांच के अंदर करंट जीरो है, तो जो ये वी टी एच होगा वो इसके ही तो अक्रॉस का वोल्टेज होगा ना, मतलब ये वी टी एच होगा वो इसके ही अक्रॉस का वोल्टेज होगा। तो आप बोल दोगे कि जो ये वी टी एच है ये यहां का वोल्टेज है। ओके, अब देखो इसका रेफरेंस, यहां पे रेफरेंस आप ग्राउंडेड मान लेते हो। अब देखो कि आप यहां पे नोडल एनालिसिस लगा सकते हो ना, आपको पता चल गया कि जो वी टी एच है वो यहां का वोल्टेज है, क्योंकि इसके अंदर करंट जीरो है। करंट जीरो क्यों है? क्योंकि यहां पे ये ओपन सर्किट है। ओके, तो देखो आप मान लो कि ये आपके पास ये नोड वोल्टेज हायर पोटेंशियल पे है। अगर ये हायर पोटेंशियल पे है तो यहां से करंट यहां से इधर की ओर ट्रेवल कर रही होगी। कैसे ट्रेवल कर रही होगी? क्योंकि आपको पता है कि जो करंट ट्रेवल करती है वो higher potential to lower potential की ओर ट्रेवल करती है। ओके, तो आप यहां पे नोडल एनालिसिस लगाओगे तो यहां पे देखो, इसको मैं बोल देता हूं I one, इसमें करंट ऑलरेडी गिवन है, यहां पे इसके अंदर इंटर कर रही है, तो यहां पे लिख दो I one, I one, देखो आउट गोइंग है तो प्लस से रिप्रेजेंट करना है। ओके, और यहां पे इंटर कर रही है तो इसे minus V T H divide by four thousand. Okay, enter कर रही है तो नेगेटिव से रिप्रेजेंट करोगे। इस ब्रांच के अंदर करंट कितना है? जीरो, क्योंकि ओपन सर्किट है, तो यहां पे इक्वल्स टू जीरो कर दोगे आप। ओके, अब देखो I one का वैल्यू कितना है? I one का V T H minus four minus zero. Okay, क्योंकि potential difference V T H minus four minus zero, तो आप बोलोगे कि V T H minus four minus zero divided by two thousand, two thousand minus V T H divided by four thousand equals to zero. Okay, L C M ले लो आप यहां पे four thousand, four thousand L C M आ गया, तो ये कितना हो गया two V T H minus eight, okay, minus V T H equals to zero. Okay, अब देखो ये टर्म तो आपके पास जीरो हो जाएगी और V T H two V T H minus V T H कितना हो जाएगा? V T H, V T H minus eight equals to zero, मतलब वी टी एच कितना हो गया आपके पास एट वोल्टेज। ओके, वी टी एच का वैल्यू कितना हो गया आपके पास एट वोल्टेज। ओके, अब हम क्या फाइंड आउट करेंगे डायरेक्टली? Short circuit current. अब शॉर्ट सर्किट करंट आप फाइंड आउट कर लोगे। देखो अब शॉर्ट सर्किट करंट आप फाइंड आउट करोगे तो आप इसको शॉर्ट सर्किट करोगे। ओके, शॉर्ट सर्किट देखो सर्किट को मैं रीड्रॉ कर रहा हूं, एक एक कंडीशन अच्छे से समझते जाना आप। देखो यहां पे ये फोर वोल्टेज का बैटरी एंड यहां पे आपके पास है टू थाउजेंड एंड यहां पे आपके पास V T H divided by four thousand और ये है आपके पास थ्री थाउजेंड। ओके, और ये क्या कर दिया, ये टर्मिनल आपने शॉर्ट सर्किट कर दिया, ये टर्मिनल आपने शॉर्ट सर्किट कर दिया। ओके, अब ये टर्मिनल आपने शॉर्ट सर्किट कर दिया तो ध्यान से देखो इस चीज को। ओके, इसको ध्यान से देखो, अगर ये टर्मिनल आपने शॉर्ट सर्किट कर दिया तो यहां पे वीटीएच का वैल्यू कितना हो गया, वीटीएच का वैल्यू कितना हो गया, जीरो। ओके, शॉर्ट सर्किट का मतलब क्या होता है, कर वोल्टेज का जीरो, वोल्टेज का जीरो होना कंपलसरी है। तो यहां पे जो वोल्टेज था वो जीरो हो गया, मतलब इस वीटीएच का वैल्यू जीरो, इसका जीरो। अब देखो कि ये इसका वैल्यू आपके पास कितना हो गया, जीरो। Okay, zero voltage. अब ये डिपेंडेंट करंट सोर्स है, तो जब इसका डिपेंडेंट, जब इसमें जीरो का यहां पे बाहर जीरो है, ओके, अगर ये बाहर जीरो है तो जीरो का मतलब क्या है, करंट जीरो। देखो इसका मतलब क्या है, करंट जीरो। कैसे पढ़ोगे, करंट जीरो, करंट जीरो का मतलब क्या है, ओपन सर्किट। ओके, तो ये भी आपके पास ओपन सर्किट हो जाएगा। देखो ये भी आपके पास क्या हो जाएगा, ओपन सर्किट। ओके, अब ये ओपन सर्किट हो गया तो क्या क्या आप यहां पे केवीएल नहीं लगा सकते हो, केवीएल नहीं लगा सकते हो। अब आप यहां पे केवीएल लगाओगे तो minus plus plus minus plus minus, okay, short circuit current flow हो रही है यहां पे पूरे में। अप्लाई केवीएल माइनस फोर, ठीक है, plus two thousand I S H plus three thousand I S H equals to zero. Okay, तो आप यहां पे लिख सकते हो four equals to five thousand I S H. Okay, four equals to five thousand I S H, तो I S H का वैल्यू हो जाएगा आपके पास four divided by five thousand. Okay, तो देखो कितना आ गया आपके पास, four divided five into ten raise to minus three. Okay, मतलब I S H equals to zero point eight into ten raise to minus three. आया कि नहीं आया? अब आपके पास शॉर्ट सर्किट करंट आपको पता चल गया कि zero point eight into ten raise to minus three, voltage आपको पता है V T H equals to eight voltage. अब इक्विवेलेंट सर्किट डायग्राम बना दो आप यहां पे, ये हो गया प्लस माइनस वीटीएच और ये हो गया आपके पास आरटीएच। ओके, और इस टर्मिनल पे ये जो आपका एक्स और वाई टर्मिनल था यहां पे हो गया आपके पास शॉर्ट सर्किट करंट। हुआ कि नहीं हुआ? ओके, अब शॉर्ट सर्किट यहां पे आप केवीएल नहीं लगा सकते हो क्या? तो आपके पास आरटीएच का वैल्यू कितना हो जाएगा, R T H equals to V T H divided by short circuit current. होगा कि नहीं होगा? ओके, अब देखो आपके पास वीटीएच का वैल्यू कितना है, eight divided by short circuit current का वैल्यू कितना है, zero point eight. Okay, into ten raise to minus three, अगर ten raise to minus three ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा आपके पास, ten raise to three. Okay, तो कितना हो गया आपके पास, टेन किलो ओम।
समझ में आया? तो आपके पास आरटीएच का वैल्यू होगा वो टेन किलो ओम होगा। समझ में आया? आरटीएच कैसे फाइंड आउट करना है, सबसे पहले मैंने बता दिया। केस देखो, केस देखने के बाद आपको क्या कंडीशन डायरेक्टली अप्लाई करनी है वो सारी कंडीशन देख के ही आपको सोल्व करना है। ये तो था मेथड वन। अगर आपको ये मेथड अच्छा लगता है तो ये मेथड आप अप्लाई करो। ओके, अब मेथड टू से मैं बताने जा रहा हूं। देखो अब मेथड टू से मैं बताने जा रहा हूं, इसको ध्यान से देखो। टेन किलो ओम आपके पास आरटीएच आया, मेथड टू से भी उसका आंसर चेंज नहीं होगा। मतलब यहां पे इसको मेथड टू तो मैंने लगा दिया, अब मेथड वन लगाने जा रहा हूं। ओके, अब देखो आपके पास आरटीएच कितना आया था, आरटीएच कितना आया था, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप, टेन किलो ओम। ओके, अब देखो, अब आपको ये वाला मेथड लगाना है, R T H equals to V D C by I D C. अब ये कैसे लगाना है देखो, ये जो सर्किट है, ये जो सर्किट है, यहां पे आपके पास वीटीएच है, यहां पे आपको वीटीएच फाइंड आउट करना है। ओके, तो आप क्या करोगे कि सबसे पहले तो मैं क्या करूं कि इस टर्मिनल पे क्या कर दो आप, प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स कनेक्टेड कर दो। Okay, practical voltage source connected कर दो। तो देखो मैं यहां पे प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स कनेक्ट कर देता हूं। ये कर दिया मैंने practical voltage source, plus minus V D C, यहां से जो करंट फ्लो रहा है वो कितना है, आईडीसी। ओके, कनेक्ट कर दिया। अब जब आरटीएच आप फाइंड आउट करोगे, जब आप आरटीएच फाइंड आउट करोगे तो आरटीएच इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, V D C divide by I D C, V D C divide by I D C. लेकिन यह भी याद रखना है, independent voltage source short circuit, independent current source open circuit. Okay, अब देखो कि जब आपने इस प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स को इस टर्मिनल पे कनेक्ट किया तो ये आपके पास इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स था, तो ये क्या हो जाएगा आपके पास, शॉर्ट सर्किट। ओके, ये क्या हो जाएगा आपके पास, शॉर्ट सर्किट। ये हो गया आपके पास शॉर्ट सर्किट। ओके, अब ये शॉर्ट सर्किट हो गया। अब आप अप्लाई करो यहां पे V D C divide by I D C find out करना है। देखो कि यहां पे ये करंट सोर्स है, इसके पैरेलल में आपको टू किलो ओम रजिस्टर दिख रहा है। देखो ना, ये इसके पैरेलल में। ओके, तो क्या आप इस रेजिस्टेंस के सीरीज में बैटरी नहीं बना सकते हो क्या? इस रेजिस्टेंस के सीरीज में आप बैटरी नहीं बना सकते हो क्या? देखो, अब देखो इस रेजिस्टेंस के सीरीज में आपको बैटरी बनाना है तो आपको पता है कि वोल्टेज इक्वल्स टू क्या होता है, वोल्टेज इक्वल्स टू क्या होता है, वोल्टेज इक्वल्स टू क्या होता है, I into R. Okay, I into R. तो वोल्टेज इक्वल्स टू कितना हो गया, यहां पे आपके पास करंट का वैल्यू कितना है, V T H divided by four thousand into resistor का वैल्यू कितना है, टू थाउजेंड। ओके, तो V equals to कितना हो गया आपके पास, V T H divided by two. Okay, V T H divided by two. अब जो ये V T H था कौन से टर्मिनल का वोल्टेज था, इस टर्मिनल का वोल्टेज था। ध्यान से देखो, इस टर्मिनल का वोल्टेज था कि नहीं था ना, तो इस वोल्टेज वोल्टेज इस टर्मिनल के अक्रॉस का वोल्टेज था, तो आपको पता चल गया कि V equals to क्या हो गया, V D C divide by two. Okay, मतलब V T H equals to क्या हो गया आपके पास, V D C. V T H equals to कितना हो गया आपके पास, V D C. अब देखो कि आपने क्या कर दिया, इसका सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन कर दिया। सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन ही तो करते हो ना आप, क्योंकि आपको जब थेवेनिन को नॉर्टन में कन्वर्ट करते हो, करंट सोर्स के पैरेलल में रेजिस्टेंस कनेक्टेड करते हो, तो आप कौन सी टेक्निक यूज करते हो, सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन। तो मैं यहां पे देखो करंट सोर्स के पैरेलल में रेजिस्टेंस है, तो यहां पे भी मैं सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन टेक्निक यूज कर रहा हूं। मतलब मैं सीरीज के अंदर सीरीज के अंदर बैटरी बनाने जा रहा हूं, सीरीज के अंदर बैटरी बनाने जा रहा हूं। ओके, अब देखो प्लस माइनस प्लस माइनस, वहां पे डिपेंडेंट क्यों लिखा, क्योंकि यहां पे डिपेंडेंट करंट सोर्स था, इसीलिए मैंने डिपेंडेंट लिखा। और यहां पे इसका वैल्यू कितना हो गया, V D C divided by two. Okay, अब देखो ये जो रेजिस्टेंस था कैसे कनेक्ट हो जाएगा सीरीज के अंदर, ये रेजिस्टेंस, चलो ये सीरीज में कनेक्ट कर दिया हमने, जैसा बोल रहा है वैसा करते जाओ आप। ओके, अब आगे क्या हो जाएगा आपके पास, थ्री थाउजेंड। ओके, और यहां पे इस टर्मिनल पे क्या कनेक्टेड था, practical voltage source V D C, okay, और I D C. Okay, क्या आप यहां पे के वी एल नहीं लगा सकते? क्या आप के वी एल नहीं लगा सकते? लगा दो के वी एल। यहां पे देखो ये plus minus plus minus plus minus and minus plus. अब इस टर्मिनल को लेके चल रहा हूं, इस टर्मिनल को लेके चल रहा हूं, तो इस टर्मिनल को एंड इस टर्मिनल को, ओके, मतलब फर्स्ट टर्मिनल, मतलब minus V D C minus V D C plus three thousand I D C plus three thousand sorry two thousand I D C plus two V D C plus V D C divided by two. Okay, अब देखो minus V D C plus V D C by two मतलब कितना हो गया, minus V D C by two, minus V D C by two, okay, plus five thousand I D C, okay, मतलब V D C divided by two equals to कितना हो गया, फाइव थाउजेंड I D C. Okay, हुआ कि नहीं हुआ? अब देखो आप इस I D C को इधर लेके चले जाओ, टू को इधर लेके चले जाओ, तो आपके पास क्या आ जाएगा, V D C divide by I D C equals to कितना हो गया, टेन थाउजेंड, मतलब कितना हो गया टेन किलो ओम। यही तो आपके पास आर टी एच था, यही तो आपके पास आर टी एच था। ओके, आरटीएच इक्वल्स टू कितना हो गया, टेन किलो ओम। पिछले वाले मेथड से भी कितना आया था, टेन किलो ओम। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से कंसेप्ट में, कौन से मेथड में बेटर अंडरस्टैंडिंग है, वो मेथड आप अप्लाई करो। तो ये, ये आप दोनों मेथड ही अप्लाई कर सकते हो। अब देखो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो सक, हो गया है। आपको किसी को कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखो क्वेश्चन नंबर टू है, सबसे पहले आप ट्राई करो, ओके, उसके बाद ही आपको सॉल्यूशन देखना है। अब देखो कि नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन के अंदर आपसे क्या पूछा है कि थेवेनिन रेजिस्टेंस फाइंड आउट करो। अब थेवेनिन रेजिस्टेंस फाइंड आउट करने के लिए वापिस वही मेथड वन कौन सा है, मेथड वन कौन सा है, आप आरटीएच इक्वल्स टू क्या कर दो, एक डीसी वोल्टेज एक वहां पे आपने कनेक्ट कर दिया V D C divide by I D C, और इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स को क्या कर देते हो आप, शॉर्ट सर्किट, और इंडिपेंडेंट करंट सोर्स को क्या कर देते हो, ओपन सर्किट। ओके, और मेथड टू वापस कौन सा है, मेथड टू कौन सा है, डायरेक्टली आप क्या फाइंड आउट कर सकते हो, V T H and I S H. Directly आप आरटीएच फाइंड आउट नहीं कर सकते हो क्योंकि यहां पे डिपेंडेंट सोर्स हैं। तो आपके पास आरटीएच यहां पे हो जाएगा आपके पास V T H divided by short circuit current. Okay, तो सबसे पहले मैं ये मेथड लगाता हूं। ओके, आप दोनों मेथड ट्राई कीजिए। अब देखो मेथड वन लगा रहा हूं मैं, मेथड वन, मेथड वन, जहां पे जहां पे बात होगी कि मैं एक डीसी वोल्टेज सोर्स यहां पे कनेक्ट कर रहा हूं। ओके, एक डीसी वोल्टेज सोर्स यहां पे कनेक्ट कर रहा हूं, तो मतलब आरटीएच इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, V D C divide by I D C, और आपके पास जो जो इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स है वो क्या हो जाएगा, short circuit. Independent voltage source क्या हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट, और इंडिपेंडेंट करंट सोर्स क्या हो जाएगा, ओपन सर्किट। ओके, अब देखो इसी सर्किट को मैं यहां पे रीड्रॉ करता हूं, इसी सर्किट को मैं यहां पे रीड्रॉ करता हूं, तो देखो ये हो गया आपके पास डिपेंडेंट करंट सोर्स जिसका वैल्यू है zero point zero one V T H. Okay, and यहां पे है आपके पास ट्वेंटी किलो ओम, इसके अक्रॉस का वोल्टेज है वी ए। ओके, अब देखो कि यहां पे कितना है आपके पास battery, minus plus hundred voltage, और यहां पे है आपके पास, आपने क्या कनेक्ट कर दिया यहां पे इस टर्मिनल पे, एक डीसी वोल्टेज सोर्स।
V D C. Okay, यहां से जो करंट होगा वो क्या होगा, I D C. Okay, V D C divide by I D C. Okay, V D C divide by I D C करोगे तो आपके पास आरटीएच हो जाएगा। अब देखो ध्यान से देखो इस चीज को कि यहां पे आपके पास जो वोल्टेज है वो क्या है, वीडीसी। उस कंडीशन पे इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स को क्या करना है आपको, शॉर्ट सर्किट करना है। तो ये हो गया आपके पास independent voltage source short circuit. Okay, अब देखो ये हो गया आपके पास शॉर्ट सर्किट। ओके, अब देखो ये इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स आपने क्या कर दिया, शॉर्ट सर्किट कर दिया। अब देखो, अब आप यहां पे इसको कैलकुलेट करने जाओगे तो यहां का कंडीशन जरूर देखना है। यहां पे वीटीएच है तो इस वीटीएच का मतलब क्या है, यहां पे क्या हो गया आपके पास वीडीसी। तो वीटीएच इक्वल्स टू क्या हो गया आपके पास, वीडीसी। ओके, तो ये क्या हो गया आपके पास, वीडीसी। ओके, अब देखो, अब देखो कि यहां पे आपके पास करंट सोर्स के पैरेलल में क्या है, ध्यान से देखो, करंट सोर्स के पैरेलल में क्या है, रेजिस्टेंस। ओके, क्या मैं यहां पे सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन टेक्निक यूज करके इसको वोल्टेज सोर्स के अंदर कन्वर्ट कर सकता हूं? बिल्कुल बिल्कुल। और उसके सीरीज में आप क्या कनेक्ट कर दोगे, रेजिस्टेंस। अब देखो यहां पे आप सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन टेक्निक यूज करोगे तो आपके पास वोल्टेज कितना हो जाएगा, वोल्टेज कितना हो जाएगा आपके पास, current into resistor. Okay, current का वैल्यू कितना है, zero point zero one V D C, zero point zero one V D C into resistance का वैल्यू कितना है, twenty into ten raise to three. Okay, मतलब वोल्टेज का वैल्यू कितना हो गया आपके पास, V D C divide by hundred into twenty into one thousand. Okay, इससे ये कट हो जाएगा, मतलब वोल्टेज इक्वल्स टू कितना हो गया, टू हंड्रेड वीडीसी। हुआ कि नहीं? ओके, वोल्टेज का वैल्यू कितना हो गया, टू हंड्रेड वीडीसी। अब देखो इस वोल्टेज को मैं सीरीज में कनेक्ट कर दूंगा रेजिस्टेंस के साथ। अब देखो इस वोल्टेज को मैं सीरीज में कनेक्ट कर दूंगा रेजिस्टेंस के साथ। अब यहां पे हो गया आपके पास ये वोल्टेज सोर्स, जिसका वैल्यू कितना है आपके पास, जिसका वैल्यू कितना है, two hundred V D C, two hundred V D C. Okay, और यहां पे यहां पे देखो आपके पास कितना है, ट्वेंटी किलो ओम। ओके, और आगे क्या कनेक्टेड है इस टर्मिनल पे, V D C plus minus V D C, और यहां पे आईडीसी। ओके, इतना समझ में आ गया आपको। अब यहां से क्या आप केवीएल लगा सकते हो। अगर मैं केवीएल ऐसे लगाऊं या ऐसे लगाऊं कोई फर्क नहीं पड़ता। ओके, अब देखो करंट का डायरेक्शन ऐसे है, वोल्टेज से करंट निकल रहा है ना, तो आप केवीएल ऐसे लगा दो। ओके, ये फर्स्ट पॉइंट लेके चलो, इसका भी प्लस और माइनस प्लस माइनस, इसका भी फर्स्ट पॉइंट, इसका भी फर्स्ट पॉइंट। ओके, तो कितना हो गया, minus V D C plus twenty kilo ohm into I D C plus plus two hundred V D C plus two hundred V D C, तो कितना हो गया आपके पास one nine nine V D C plus twenty kilo ohm I D C. Okay, अब देखो one nine nine V D C equals to कितना हो गया minus twenty kilo ohm I D C, हुआ कि नहीं हुआ? अब देखो V D C divided by I D C equals to कितना हो गया minus twenty into ten raise to three divided by one nine nine. ये क्या हो गया आपके पास आर टी एच ओम, इसका वैल्यू कितना हो गया आर टी एच। बिल्कुल। अब यहां पे जो नेगेटिव है वो क्या रिप्रेजेंट करता है? नेगेटिव जो है यहां पे क्या रिप्रेजेंट करता है? यहां पे नेगेटिव ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि जहां पे नेगेटिव रेजिस्टेंस है वहां से पावर डिलीवर हो रही है, वहां से पावर डिलीवर हो रही है। ओके, आपको पता है कि रेजिस्टेंस का वैल्यू तो सर प्रैक्टिकली तो हम पॉजिटिव ही लिखते हैं, बट यहां पे ये थेवेनिन रेजिस्टेंस है, इसको मेजर किया गया है। अगर नेगेटिव में आया है तो उसका वैल्यू नेगेटिव में ही पुट करो आप। क्यों? क्योंकि वहां पे जो आपने वहां पे वोल्टेज सोर्स एंड करंट का जो डायरेक्शन है, क्योंकि यहां पे डिपेंडेंट सोर्स है, वो डिपेंडेंट सोर्स पे डिपेंड करेगा, क्योंकि इंडिपेंडेंट सोर्स में जब आप देखते हो तो वहां पे तो ऑलवेज आपके पास पॉजिटिव आता है, ओके, नेगेटिव आता है तो भी आप पॉजिटिव लिख देते हो, लेकिन वो जो रेजिस्टेंस है वो डिपेंड करेगा डिपेंडेंट सोर्स पे। ओके, मतलब वहां से पावर डिलीवर हो रही है। अब रेजिस्टेंस तो पावर डिलीवर नहीं करेगा ना, आप बोलोगे सर रेजिस्टेंस तो पावर डिलीवर नहीं करता, मैं भी मानता हूं पावर डिलीवर नहीं करता, लेकिन वहां पे जो करंट का टर्मिनल है वो चेंज हो गया होगा या वोल्टेज का टर्मिनल चेंज हो गया होगा, तो इस कारण वहां से पावर डिलीवर हो रहा होगा। ओके, तो आपके पास आर टी एच का वैल्यू कितना आया, माइनस, इसको लिख दो यहां पे minus minus R T H equals to कितना है आपके पास minus twenty into ten raise to three divided by one nine nine ohm. Okay, ये तो लगाया आपने मेथड वन। ओके, अब मेथड वन से आपने आंसर निकाल लिया minus twenty into ten raise to three divided by one nine nine. अब मेथड टू लगा देते हैं, देखो अब मेथड टू लगाते हैं, अब method two, method two, okay. अब देखो मेथड टू में यहां पे आपको डायरेक्टली क्या फाइंड आउट कर सकते हो आप, वी टी एच और I S H. Directly आप क्या फाइंड आउट कर सकते हो, वी टी एच और I S H. Directly आप रेजिस्टेंस फाइंड आउट नहीं कर सकते हो, जब वोल्टेज एंड करंट का रेशियो होगा वही आपके पास क्या होगा, आर टी एच होगा। तो देखो इस सर्किट को मैं रीड्रॉ करने वाला हूं, तो सबसे पहले आप निकालोगे वी टी एच। ओके, अब जो ये वी टी एच होगा इस टर्मिनल का वोल्टेज है, इस टर्मिनल का वोल्टेज है, तो इस सर्किट को आप यहां पर रिप्रेजेंट करोगे तो ये हो गया आपके पास करंट सोर्स, देखो वोल्टेज तो आपको जब आप प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स लगाते हो ना, वहां पे भी वोल्टेज तो आपको ऐसे ही कैलकुलेट करना है। ओके, जो ये कंडीशन है ना, method one and method two only resistance find out करने का मेथड है। ओके, लेकिन जो करंट जो आप वोल्टेज फाइंड आउट करते हो वो तो नॉर्मली आपको हर जगह पे ऐसे ही कैलकुलेट करना है। अब देखो ये हो गया आपके पास zero point zero one V T H, okay, and यहां पे हो गया आपके पास ट्वेंटी के, ओके, एंड यहां पे है आपके पास माइनस प्लस हंड्रेड वोल्टेज, और यह इस टर्मिनल का वोल्टेज कितना है आपके पास प्लस माइनस वी टी एच, और यहां पे क्या है आपके पास प्लस माइनस वी ए। अब देखो आप वी ए फाइंड आउट करोगे, वी ए नहीं वी टी एच जब फाइंड आउट करोगे तो वी टी एच का मतलब क्या होता है, ओपन सर्किट वोल्टेज। अगर ये ओपन सर्किट वोल्टेज है तो यहां पे जो करंट ट्रेवल होगा वो कितना होगा, जीरो। ओके, यहां पे करंट जो होगा ट्रेवल वो जीरो का मतलब यहां पे रेजिस्टेंस होता तो उसमें कोई ड्रॉप नहीं होता। तो आप यहां से के वी एल लगा सकते हो। अगर आप यहां से के वी एल लगाओगे तो ये टर्मिनल में लेके चल रहा हूं फर्स्ट वाला, इसका भी फर्स्ट टर्मिनल, तो यहां पे भी प्लस एंड माइनस, तो मतलब फर्स्ट टर्मिनल, तो बोल दोगे आप minus V T H plus hundred plus V A, okay, इतना लिख दिया आपने, equals to zero, equals to क्या कर दिया आपने, जीरो। अब देखो इस वी ए का वैल्यू कितना है, अब इधर से तो करंट कोई फ्लो नहीं हो रहा, ओके, आपको पता है जो वी ए है इस टर्मिनल का वोल्टेज है, ओके, अब यहां पर रेफरेंस होगा, ओके, अब देखो ये जितनी भी करंट है, क्योंकि डिपेंडेंट सोर्स है, तो ये जितनी भी करंट है वो इस रेजिस्टेंस के अंदर ही फ्लो हो रही होगी, क्योंकि इधर तो करंट का वैल्यू जीरो है, इधर तो करंट का वैल्यू जीरो है, तो आप क्या वी ए का वैल्यू नहीं निकाल सकते? वी ए इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, twenty K twenty into ten raise to three into zero point zero point zero one, मतलब वन बाई हंड्रेड लिख देता हूं, V T H divide by hundred. Okay, तो वी ए का वैल्यू कितना हो गया आपके पास, इससे कट हो जाएगा two hundred V T H. Okay, method one and method two में भी आपको वोल्टेज ऐसे ही फाइंड आउट करना है। ओके, तो वी ए का वैल्यू कितना हो गया आपके पास, टू हंड्रेड वी टी एच, तो आपके पास कितना हो गया, यहां पे पुट कर दो तो आपके पास हो जाएगा minus V T H plus hundred plus two hundred V T H, मतलब इक्वल्स टू जीरो। ओके, तो कितना हो गया आपके पास one nine nine V T H equals to कितना हो गया hundred. Okay, minus hundred. Okay, तो वी टी एच का वैल्यू कितना हो गया minus hundred divided by one nine nine. Okay, ऐसे तो आपने क्या फाइंड आउट कर लिया, वी टी एच का वैल्यू फाइंड आउट कर लिया। अब देखो वी टी एच का वैल्यू समझ में आ गया, ये हमने कैलकुलेट कर लिया। अब बात करेंगे आर टी एच की।
आरटीएच की फाइंड आउट करोगे तो आरटीएच तो आप डायरेक्ट फाइंड आउट नहीं कर सकते हो, आप क्या फाइंड आउट करोगे, शॉर्ट सर्किट करंट। अब देखो शॉर्ट सर्किट करंट आप जब फाइंड आउट करोगे तो इस पाथ को क्या कर दोगे आप, शॉर्ट सर्किट कर दोगे। अब देखो for R T H, for R T H ये है आपके पास dependent source zero point zero one V T H, okay, ये है आपके पास ट्वेंटी किलो ओम। अब देखो आगे क्या है आपके पास, minus plus hundred voltage, okay. अब देखो इस टर्मिनल पे, इस टर्मिनल पे आपने क्या कर दिया, इसको शॉर्ट सर्किट कर दिया, ओके। अब इसको जब आपने शॉर्ट सर्किट किया तो यहां पे जो थेवेनिन वोल्टेज था वो क्या हो गया, जीरो हो गया। वीटीएच क्या हो गया, जीरो हो गया। वोल्टेज का जीरो मतलब वहां पे शॉर्ट सर्किट कंडीशन। अब वीटीएच जीरो है तो यहां पे करंट का वीटीएच का वैल्यू पुट करो तो ये भी जीरो, मतलब करंट का वैल्यू भी कितना हो गया, जीरो। और करंट का वैल्यू जब जीरो होता है तो उसका मतलब क्या है, ओपन सर्किट। जैसा वीटीएच में देखा ना, करंट का वैल्यू जीरो है, ओपन सर्किट। तो यहां पे करंट का वैल्यू जब जीरो है तो ये ओपन सर्किट, तो मतलब ये हो गया आपके पास ओपन सर्किट, ये हो गया आपके पास ओपन सर्किट, ओके, ये ओपन सर्किट, ये आपने ओपन सर्किट कर दिया तो क्या आप यहां पे अब केवीएल नहीं लगा सकते हो? अब क्या आप केवीएल नहीं लगा सकते हो? क्योंकि इसके अंदर तो करंट ही जीरो है, करंट ही जीरो है। यहां पे केवीएल लगाओगे तो minus hundred plus two hundred K I, okay, minus hundred plus two hundred K I, K V L तो लगाना आ गया ना आप लोगों को। अब देखो कि आपके पास करंट का वैल्यू कितना हो गया, hundred divide by two hundred K, okay, मतलब I equals to कितना हो गया आपके पास, ten raise to minus three divide by two, okay, ten raise to minus three, एक बार चेक कर लो, minus two hundred divide by ये, okay, ten raise to minus three divide by two, ये करंट मतलब कौन सी करंट आपके पास, शॉर्ट सर्किट करंट, ओके। अब ये वैल्यू यहां पे पुट कर दो क्योंकि आपको पता है कि आरटीएच इक्वल्स टू क्या होता है, V T H divided by short circuit current. अब आरटीएच का वैल्यू कितना हो गया आपके पास, वीटीएच का वैल्यू कितना था आपके पास, minus hundred minus hundred divided by one nine nine divided by कितना हो गया, ten raise to minus three, ten raise to minus three divide by two, मतलब two divided by ten raise to minus three, okay. तो आरटीएच का वैल्यू क्या हो गया आपके पास, minus two hundred divided by one nine nine into ten raise to three, यही आया ना आपके पास, equals to minus two hundred divided by one nine nine into ten raise to three. Compare कर लो आपके पास क्या यही आंसर है क्या, यहां पे कितना था, twenty into ten raise to minus ten raise to three divide by one nine nine. एक बार कैलकुलेशन चेक कर लो, एक बार कैलकुलेशन चेक कर लो, ओके।
Minus two hundred divide by, okay बिल्कुल सही है। ओके यहाँ पे देखो, यहाँ पे गलती कर दी हमने, यहाँ पे ट्वेंटी के है, यहाँ पे ट्वेंटी के है और यहाँ पे भी ट्वेंटी के है। तो देखो आपके पास कितना टाइम हो गया, यहाँ पे यहीं से गलती होगी, थोड़ा सा देखा नहीं। अब देखो यहाँ पे आपके पास कितना हो गया, ये ट्वेंटी के हंड्रेड डिवाइड बाय ट्वेंटी मतलब five five milli ampere, five milli ampere. Okay तो शॉर्ट सर्किट करंट कितना हो गया आपके पास, फाइव मिली एम्पियर। ओके अब देखो यहाँ पे फाइव मिली एम्पियर आपको पुट करना था, लेकिन आपने कैलकुलेशन मिस्टेक कर दी, कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं करना है हमारे को। ओके तो देखो इसको रफ कर देता हूं दोबारा। ओके वीटीएच वीटीएच का वैल्यू कितना है आपके पास, वीटीएच का value minus hundred divided by one nine nine और डिवाइडेड बाय कितना करोगे, फाइव मिली एम्पियर, तो मतलब into five into ten raise to three. Okay मतलब कितना हो गया आपके पास, minus twenty divide by one nine nine into ten raise to three, ये हो गया आरटीएच। ओके समझ में आया? तो आपके पास आंसर कंपेयर कर लो, दोनों आंसर आपके पास परफेक्ट है। आप मेथड कोई सा भी लगाओ जिसमें आप कंफर्टेबल हो वो मेथड लगाइए। मैंने दोनों मेथड से उसको बताया कि यहां से आपको ऐसे लगाना है, यहां पे ऐसे लगाना है। सिर्फ जो वो मेथड लगा रहे हो वो आरटीएच फाइंड आउट करने के लिए लगा रहे हो, वीटीएच के लिए नहीं। वीटीएच तो आपको जो केस वन और केस टू में ना सेम तरीके से ही आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा। ओके तो नेक्स्ट क्वेश्चन और देखते हैं हम। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, इसमें सबसे पहले आपको क्या देखना है कि कौन से केस का क्वेश्चन। मैं बार बार बोल चुका हूं कि आपको जब भी क्वेश्चन दिख जाए थेवेनिन थ्योरम से तो सबसे पहले क्या देखना है कि कौन से केस का क्वेश्चन है। अब देखो कि यहां पे यहां पे आपके पास एक डिपेंडेंट सोर्स है और इंडिपेंडेंट सोर्स कुछ भी नहीं है। ओके तो आपको पता चल गया कि जो ये क्वेश्चन है वो केस थर्ड का है। ठीक है, जो ये क्वेश्चन है केस थर्ड का है और केस थर्ड का है क्योंकि वहां पे ऑल डिपेंडेंट सोर्स, तो वहां पे भी दो मेथड थे। मेथड वन कौन सा, मेथड वन कौन सा? आप सबसे पहले तो क्या करो, जो नॉर्मली आप यूज करते आए हो, आप डीसी वोल्टेज सोर्स कनेक्ट कर दो और आईडीसी ये क्या हो जाएगा आपके पास, आरटीएच। और मेथड टू कौन सा है आपके पास? अब देखो यहां पे आप ये तो करने नहीं जाओगे ना कि यहां पे आपने वीटीएच को यहां पे जब आप ये करने जाओगे तो यहां पे independent voltage source equals to short circuit and independent current source equals to open circuit, क्योंकि यहां पे इंडिपेंडेंट सोर्स तो है ही नहीं। ओके है ही नहीं, तो आपने आपको बोला था यहां पे आप क्या मान लेते हो, एज्यूम क्या कर लेते हो, V T H equals to zero voltage. Okay V T H equals to zero voltage and I S C equals to zero voltage. Okay क्या एज्यूम कर लेते हो आप, V T H equals to zero voltage, I S C equals to zero voltage. ऐसा मैंने आपको बताया था, एक बार जाके वीडियो जरूर देख ले। ओके और देख लो मेथड टू क्या बताया था, नॉर्मली एज्यूम क्या करते हो वहां पे, एज्यूम V T H equals to one voltage, okay, या I S C equals to one ampere, okay. और यहां पे जब आप R T H find out करते हो, अगर आपने इसको एज्यूम किया है तो वन अपॉन I S C, फिर तो शॉर्ट सर्किट करंट निकाल लो, ओके। और और यहां पे जब आप I S C equals to one ampere measure करते हो, एज्यूम करते हो, तो R T H equals to कितना हो जाएगा, V T H divide by one, मतलब V T H, okay. तो मतलब आपको पता चल गया, ओके, ये समझ में आया, V T H divide, यहाँ पे V T H आप फाइंड आउट कर लोगे अगर इसको एज्यूम किया तो। ये दोनों मेथड है। अब आपको दोनों मेथड में से कोई सा भी मेथड आप लगा सकते हो। सबसे पहले मैं मेथड वन लगाऊंगा, ओके। तीनों मेथड में यहां पे लगाने वाला हूं, क्योंकि तीनों मेथड कैसे, फर्स्ट वाला तो ये, सेकंड में सबसे पहले वोल्टेज सोर्स को एज्यूम करूंगा, ओके, फिर करंट सोर्स को मैं एज्यूम करूंगा, फिर उसके बाद आंसर में चेंज आएगा तो आपका कंसेप्ट ही रॉन्ग है, आंसर में चेंज नहीं आएगा, ओके। देखो method one, method one, okay. जब आप मेथड वन लगाओगे तो सबसे पहले आपको पता है कि यहां पे मैं क्या कनेक्ट करूंगा, यहां पे क्या कनेक्ट करूंगा, एक प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स आपने कनेक्ट कर दिया है वी डी सी, और ये हो गया आपके पास I D C, okay. इसमें कोई प्रॉब्लम, आपने ये कनेक्ट कर दिया है। अब देखो कि यहां पे यहां पे I x flow हो रहा है, तो यहां पे अगर इस टर्मिनल का वोल्टेज मैं निकाल दूं, इस टर्मिनल का वोल्टेज मैं निकाल दूं तो आपके पास आर टी एच का वैल्यू आ जाएगा। कैसे, देखो यहां पे मैं मान लेता हूं कि यहां का वोल्टेज V है, यहां का वोल्टेज V है। अब इसको हायर पोटेंशियल पे रख लिया, यहां पे आपने रेफरेंस मान लिया, कहीं पे भी आप रेफरेंस मान सकते हो, पिछले वाले वीडियो में बता चुका हूं, रेफरेंस आप कहीं पे भी मान सकते हो। तो एक ग्राउंड का पोटेंशियल कितना होता है, जीरो, तो इसको मैंने रेफरेंस मान लिया। अब ये हायर पोटेंशियल पे मैं इसको मान के चल रहा हूं, तो यहां से करंट जो फ्लो होगा यहां से इधर की ओर फ्लो होगा, यहां पे ऑलरेडी गिवन है, ओके। और ये तो आपने एज्यूम कर लिया यहां पे कि यहां पे वोल्टेज सोर्स कनेक्ट करके हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। अब देखो कि यहां पे जब आप नोडल एनालिसिस लगाओगे तो V minus V minus ten I X divided by कितना हो जाएगा, four ohm, okay, four, okay, and I X plus V minus zero divide by two plus V by two plus V by two, और यहां पे जो करंट इंटर कर रही है वो कितनी हो जाएगी आपके पास, minus I D C equals to कितना हो गया आपके पास, जीरो, ओके। अब देखो I x का वैल्यू कितना है, सबसे पहले जान लो कि I x का वैल्यू कितना है, V minus zero divide by two, मतलब I x equals to कितना हो गया आपके पास, V by two.
V by two put कर दो। अगर यहां पे v by two में पुट करूंगा तो ten into V by two मतलब फाइव we, तो v minus five we, अगर v minus five we लिखूंगा तो क्या लिख देता हूं directly minus four V divide by four plus V by two equals to I D C. Okay, इतना समझ में आ गया। अब देखो, अब देखो कि यहां पे ये तो हो गया कट, ओके, यहां पे बचा minus V plus V by two equals to I D C. Okay, अब देखो यहां पे कितना हो गया आपके पास minus V by two equals to I D C. Solve करना तो आता ही है आपको, तो यहां पे कितना हो जाएगा आपके पास V equals to minus two I D C. आपने इस टर्मिनल वोल्टेज का जो नोड का वोल्टेज था उसका वैल्यू आपने फाइंड आउट कर लिया है। अब क्या करोगे, आपको I D C का वैल्यू फाइंड आउट करना है, तो आपको पता है कि जो ये V है इसके टर्मिनल का वोल्टेज है, है कि नहीं, तो आप यहां से केवीएल लगा सकते हो ना, यहां से आप केवीएल लगा दो, तो आप बोलोगे कि जो I D C होगा, जो I D C होगा, I D C equals to क्या लिखोगे, potential difference V D C minus V, V D C minus V divided by one, मतलब I D C equals to कितना हो जाएगा V D C minus V, okay, minus V. अब देखो कि आपके पास V का वैल्यू कितना है, V का वैल्यू कितना है, ओके, V का वैल्यू कितना है, पुट कर दो वहां पे, V D C equals to V D C equals to कितना हो गया आपके पास, V D C minus plus two I D C, okay, plus two I D C. कोई डाउट पूछ लो, अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हो। माइनस माइनस प्लस हो गया तो प्लस टू I D C कर दिया। अब इस I D C को इधर लेके आऊंगा तो I D C minus two I D C equals to कितना हो गया आपके पास V D C, मतलब I D C minus I D C equals to V D C, V D C divided by I D C equals to minus one ohm equals to R T H. Okay, अब माइनस में आया तो माइनस में ही तो लिखोगे ना आप, क्योंकि मैं बता चुका हूं कि पावर उधर से डिलीवर हो रहा होगा। ओके, पावर उधर से डिलीवर हो रहा होगा सर्किट को, तो माइनस आया तो माइनस ही आपको लिखना है। ओके, तो माइनस वन ओम यहां पे आपके पास आंसर आ गया है आरटीएच का। ये तो लगाया आपने मेथड वन, ये तो लगा दिया आपने मेथड वन, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब मैं मेथड टू लगाने जा रहा हूं। अब देखो मेथड टू लगाएंगे, याद रखो आरटीएच का वैल्यू कितना है माइनस वन, तो आपका मेथड टू से भी कितना आना चाहिए माइनस वन।
Method two, method two, okay. अब देखो, अब ये तो लगेगा नहीं यहां पे, ये तो यहां पे लगेगा नहीं, ये तो हटा दो आप यहां से, ये तो आपने हटा दिया। अब देखो, अब मैं क्या मान के चलूंगा यहां पे, ये टर्मिनल, ये terminal, A B terminal, okay. अब मैं क्या मान के चलता हूं कि मैं यहां पे वीटीएच का वैल्यू क्या मान लेता हूं, वन वोल्टेज, या करंट का वैल्यू क्या मान लेता हूं, एज्यूम कर रहे हो आप, ओके। मैं एज्यूम कर लूंगा, एज्यूम कर लूंगा कि यहां पे वन एम्पियर का करंट सोर्स कनेक्टेड है। आप वोल्टेज सोर्स कनेक्ट कर दो, आप वोल्टेज सोर्स भी कनेक्ट करके आंसर निकालना, वो आपका होमवर्क रहेगा। मैं यहां पे one ampere current source connect करके यहां पे उसके बाद आंसर निकाल रहा हूं, तो आपके पास आरटीएच का जो वैल्यू आएगा वो कितना होगा, वीटीएच डिवाइडेड बाय वन, क्योंकि शॉर्ट सर्किट करंट कितना मान लिया वन, मतलब आपको क्या हो जाएगा वीटीएच के इक्वल होगा कि नहीं होगा, ओके। अब देखो यहां पे इसी सर्किट पे आपने क्या कर लिया है कि इस टर्मिनल पे, इस टर्मिनल पे वन एम्पियर का करंट सोर्स कनेक्टेड है, वन एम्पियर का करंट सोर्स कनेक्टेड है, इसके अक्रॉस का वोल्टेज है वीटीएच, याद रखना। इस टर्मिनल पे जो करंट सोर्स आपने कनेक्ट किया है इसके अक्रॉस का वोल्टेज है वीटीएच, तो इसके अक्रॉस का वोल्टेज आपको निकालना है। अब देखो वापिस वही कंडीशन आपको यहां पे अप्लाई करनी है। वापिस देखो नोडल एनालिसिस लगा लो, यहां पे मैंने V मान लिया है, ओके, तो V minus ten I X, V minus ten I X divided by कितना हो जाएगा आपके पास four plus V by two, V by two. Current enter कर रही है, करंट इंटर कर रही है तो माइनस से रिप्रेजेंट करते हो तो मतलब इक्वल्स टू वन। अब देखो I x का value V by two, I X का वैल्यू कितना है आपके पास, I X equals to V by two. अब ये v by two यहां पे पुट कर दो, v by two put करोगे तो यहां पे कितना हो गया v minus five we, मतलब कितना हो गया minus four V, minus four V divide by four plus V by two equals to one, okay. अब देखो कि आपके पास कितना आ गया माइनस फोर माइनस we, मतलब minus V by two equals to one, मतलब v equals to minus two, okay. Voltage nodal, यहां पे जो नोड का वोल्टेज था वो कितना हो गया माइनस टू। अब आप क्या वीटीएच नहीं लगा सकते हो, अप्लाई कर दो केवीएल, अप्लाई कर दो आप केवीएल। अब देखो कि आप बोल सकते हो कि आपके पास वीटीएच माइनस, देखो one ampere equals to V T H minus V, V T H minus V divided by कितना हो जाएगा वन ओम, ओके। तो वन इक्वल्स टू कितना हो गया आपके पास वीटीएच V T H, तो यहां पे माइनस टू है तो वहां पे माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस प्लस टू, तो आपके पास V T H equal to कितना हो जाएगा, minus one voltage, minus one voltage. अब देखो कि आपके पास आर टी एच का वैल्यू कितना आ गया, आर टी एच का वैल्यू कितना आ गया, V T H divide by one, V T H divide by one equals to minus one ohm. देखो आंसर में कोई चेंज आया नहीं आया, दोनों कंडीशन पे आपका आंसर चेंज नहीं आया है। अब आप क्या करोगे, आपके लिए होमवर्क क्या है, आप क्रॉस चेक क्या करोगे, क्रॉस चेक क्या करोगे, अब क्या करोगे आप क्रॉस चेक, क्रॉस चेक क्या करना है आपको, यहां पे यहां पे प्लस माइनस वन वोल्टेज मतलब वीटीएच, वीटीएच कितना मान के चल रहे हो, वन वोल्टेज। उस कंडीशन पे अब आपको आरटीएच फाइंड आउट करना है, homework, okay, R T H find out करना है। तो आपको पता है कि V T H divide by I S C, okay. तो अब देखो आपके पास इसको तो आपने वन वोल्टेज मान लिया, one upon I S C I S H. अब आपको यहां पे short circuit current find out करना है, ओके, इसके अंदर तो आप उससे सोल्व करना, फिर कमेंट में आंसर देना कि आपका आंसर आया या नहीं आया, या मेरे को बताने की नीड है। Okay, thank you, take care. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में जहां पे हम बात करेंगे मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम की। लेकिन उससे पहले मैं बता देता हूं कि जो बच्चे अगर एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वो हमारा उड़ान वाला बैच जरूर ज्वाइन करें अगर उनको एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया में जाना है, क्योंकि वहां पे आपका, आपको भी पता है कि पैकेज ट्वेल्व लाख का पैकेज है, तो यहाँ पे फीस भी कम है जेनिक में। और जेनिक का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना, ओके। और जो एई और जेई की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो बच्चे जेनिक का जेई और एई वाला स्टडी वाला चैनल चलता है उसको भी सब्सक्राइब कर लो, वहां पे भी आप वीडियो वॉच कर सकते हो। जो बच्चे एसएससी जेई की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वहां एई और जेई की प्रिपरेशन कराई जाती है। और दूसरी बात, जिन बच्चों ने अभी तक जेनिक लाइव ऐप इंस्टॉल नहीं किया है तो आप जेनिक लाइव ऐप जरूर इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि वहां पे आपको कोई सा भी कोर्स परचेज करना है, जैसे कि गेट टू थाउजेंड ट्वेंटी टू की बात करूं तो उसका परचेज करना आपको फुल कोर्स, तो वो भी आप परचेज कर सकते हो, ओके। और E S E, ISRO and BARC के लिए तो आपका फ्री क्रैश कोर्स आपका चल ही रहा है, okay. Thank you, take care, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर।